हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का chapter surface areas and volumes exercise 13.4 question number आज थ्री देखेंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री हम लोग का क्या कह रहा है। A fez the cap use by the Turks is shape like the frustum of a cone see figure. देखिए हम लोग का क्या कह रहा है, एक Fez है मतलब कैप है एक, जिसका यूज़ कौन लोग करता है, टर, टर्कीज लोग करते हैं ना। और उसके बाद क्या रहा है, वो किसके शेप में, एक frustum के शेप में है। अब उसमें के, उसके बाद आगे क्या करा है, if its radius on the open side is ten centimetre. देखिए कैप है तो कैप का एक साइड क्या होगा, ओपन होगा, मतलब खुला होगा ना पहनने के लिए, और दूसरा साइड क्या होगा, बंद होगा। तो क्या कह रहा है, जो ओपन साइड है उसका रेडियस कितना दिया है, टेन सेंटीमीटर दिया है। फिर आगे क्या कह रहा है, radius at the upper base, मतलब अपर बेस ऊपर में कितना दिया है, four centimetre, and its slant height, और slant हाइट कितना दिया है, 15 सेंटीमीटर। फाइंड करना है, find the area of material use making for it. हम लोग को फाइंड करना है कि इसको मटेरियल कितना, इसका जो बनाने में जो मटेरियल लगा ना, कितना लगा, ये हम लोग को जो बनाने में इसको मतलब कि टोपी बनाना, तो इसको कितना मतलब कि क्या फाइंड मटेरियल लगा, एरिया ऑफ मटेरियल मतलब कितना एरिया लगा उस मटेरियल को बनाने में, तो हम लोग को ये बताना है। तो चलिए देखते हैं कैसे फाइंड करेंगे। तो जो दिया सबसे पहले इसको लिख लेते हैं, radius of upper end R one कितना है, four centimetre, radius of lower end R two कितना है, टेन सेंटीमीटर, ऊपर का फोर है नीचे का टेन है, slant हाइट कितना दिया है, 15 सेंटीमीटर। हम लोग को फाइंड क्या करना है, चलिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ, थोड़ा जगह होगा। Area of material use for making, making इसको यहाँ लिख देते हैं, making the Fez equal to क्या हो जाएगा हम लोग का, कर्व सरफेस एरिया ऑफ क्या हो जाएगा हम लोग का, frustum plus curve surface area of frustum, मतलब इस, इस, इस जो frustum है उसका कर्व सरफेस एरिया, और ऊपर में जो हम लोग का जो बेस है वो किसके शेप में, सर्कुलर के शेप में, तो क्या हो जाएगा हम लोग का एरिया ऑफ, यहाँ पे लिख देते हैं area of upper end, upper end. अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, curve surface area of frustum हम लोग का क्या हो जाएगा, पाई एल ब्रैकेट में R one plus R two plus area of upper end. अब हम लोग का जो अपर एंड है वो किसके शेप में, सर्कल के शेप में, तो एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है हम लोग का, पाई, पाई, पाई आर स्क्वायर ना। तो यहाँ पे देखिए हम लोग का ये क्या आर वन, तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे आर वन का स्क्वायर कर देंगे, पाई आर वन का स्क्वायर। अब देखिए दोनों में पाई है, क्या करेंगे, पाई पाई कॉमन ले लेते हैं, अंदर क्या बचेगा, L R one plus R two bracket में आर, आर वन का स्क्वायर। आप चलिए देखते हैं पाई का वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, एल कितना दिया है, slant हाइट हम लोग का कितना दिया फिफ्टीन, अब ब्रैकेट में क्या है, R one plus R two, R one कितना दिया है फोर और R two ten, four plus ten हो जाएगा। R one square, R one कितना दिया फोर का स्क्वायर। अब चलिए आगे देखते हैं twenty two by seven, fifteen into क्या हो जाएगा फोर्टीन प्लस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। अब यहाँ पे देखते हैं ट्वेंटी टू बाई सेवन, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा हम लोग का two hundred ten plus sixteen, twenty two by seven, इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा टू, टू हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। अब इन दोनों का हम लोग जब मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी टू और ट्वेंटी टू को टू हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स से तो कितना आ जाएगा हम लोग का four thousand nine hundred seventy two upon में सेवन। अब हम लोग इसको डिवाइड कर देंगे, चलिए मैं यहीं पे कर दे रहा हूँ और एक लाइन लिखेंगे तो आंसर आ जाएगा। कितना आएगा seven one zero point two eight centimetre square. यही हम लोग का क्या आ जाएगा
मटेरियल आ जाएगा ना, एरिया ऑफ मटेरियल यही आ जाएगा, इतना लगा। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.